Hanuman ji साहस और शक्ति के प्रतीक हैं। पारंपरिक रूप से भय को दूर करने और अलौकिक शक्तियों से रक्षा करने के लिए उनका आह्वान किया जाता है। माना जाता है कि हनुमान चालीसा का पाठ करने या जय हनुमान का जाप करने से स्थान शुद्ध हो जाता है और भूत या बुरी आत्माएं दूर हो जाती हैं। दो भू हवेली भयावह ऊर्जाओं, फंसी हुई आत्माओं या दुष्ट आत्माओं से भरी हो सकती हैं जो प्रवेश करने वालों को नुकसान पहुंचाती हैं। यह स्थान किसी शक्तिशाली भूत या राक्षस द्वारा शापित या शासित हो सकता है। तीन टकराव यदि हनुमान जी हस्तक्षेप करते हैं तो उनकी दिव्य शक्ति, पवित्रता और भगवान राम के आशीर्वाद के कारण हवेली में आत्माओं या राक्षसों को कोई मौका नहीं मिलेगा।
Merry Christmas. Ho, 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 ho.
अपनी शक्ति गदा या गदा और भक्ति की शक्ति से हनुमान जी हवेली को शुद्ध कर सकते थे, फंसी हुई आत्माओं को मुक्त कर सकते थे और शाप समाप्त कर सकते थे, राक्षसी संस्थाओं को नष्ट कर सकते थे या उन्हें हमेशा के लिए भगा सकते थे। चार नैतिक और आध्यात्मिक निष्कर्ष। यह टकराव अंधकार पर प्रकाश की, भय पर विश्वास की और बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक होगा। यह इस विचार को भी प्रतिबिंबित कर सकता है कि दैवीय शक्ति का आह्वान भक्ति या मंत्रों के माध्यम से।